दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Current Affairs Today का आज 114 एपिसोड आप लोगों के बीच लेके आया हूं, जिसमें आज का टॉपिक जो हम लोग देखने वाले हैं वह भूगोल एवं आपदा प्रबंधन से भारत के भूतापीय संसाधन। तो दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि यह जीएस जो पेपर थ्री है वहां से है और जीएस पेपर फर्स्ट से भी है, ये नहीं दोनों एक दूसरे के रिलेट करता है। तो इसलिए आप लोग इस टॉपिक को अच्छे से देखें अगर आप यूपीएससी या स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं तो। दोस्तों, यह दृष्टि के द्वारा magzine दिया जाता है प्रत्येक मंथ, उसी में एक यह टॉपिक है जो आप तक लेके आए हैं। अगर आप लोग इसका पाठक बनना चाहते हैं, रेगुलर पाठक बनना चाहते हैं, तो आप जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे क्या है कि हम डेली जो बेसिस पे जो वीडियो डालते हैं आप तक डेली पहुंचता रहेगा और इसके रेगुलर पाठक बनते रहेंगे। आप देखते हैं कि चर्चा में क्यों है, तो तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम ओएनजीसी ने स्वच्छ ऊर्जा की खोज में भारत के भूतापीय ऊर्जा स्रोत जियोथर्मल एनर्जी रिसोर्स की मैपिंग करने की योजना बनाई है। इसमें प्रमुख बिंदु क्या है, तो भूतापीय ऊर्जा पर ध्यान ऐसे समय में केंद्रित किया जा रहा है जब देश ने वर्ष 2070 तक 500 गीगावाट स्थापित अक्षय ऊर्जा क्षमता और शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का महत्वाकांक्षी जलवायु लक्ष्य निर्धारित किया है। अगला है कि ओएनजीसी ने अपनी ऊर्जा रणनीति 2040 के माध्यम से अपने विविधीकरण प्रयासों को भी तीव्र कर दिया है। देखते हैं कि <clears throat> भूतापीय ऊर्जा का देख सकते हैं स्रोत कौन-कौन से हैं, ठीक है। उसके बाद है कि भूतापीय ऊर्जा क्या है, जियोथर्मल एनर्जी, ठीक है। तो भूतापीय ऊर्जा पृथ्वी के अंदर अधिकृत की गई ऊष्मा है। यह पृथ्वी के मेंटल में खनिजों के प्राकृतिक रेडियोधर्मी क्षय द्वारा निर्मित होती है और भाप या गर्म जलाशयों के रूप में लगातार उपलब्ध रहती है, जिसे भूतापीय ऊर्जा भी कह सकते हैं। तरंगे जो होता है भूतापीय ऊर्जा की वजह से भूतापीय तरंग आती रहती है, जो कहाँ मेंटल में आता है, पृथ्वी के जो यानी 100 किलोमीटर के बाद की जो सतह होती है वहां पे इस तरह की ऊर्जा संचित है। इस ऊर्जा का उपयोगी बिजली उत्पन्न करने या इमारतों को गर्म करने के लिए किया जा सकता है। यह एक अस्थायी ऊर्जा स्रोत है क्योंकि ऊष्मा लगातार उत्पन्न होती है और किसी बाहरी ईंधन स्रोत पर निर्भर नहीं होती है। अगला है कि भारत में भूतापीय ऊर्जा की संभावना। तो भारत में भूतापीय ऊर्जा के लिए विशेष रूप से पश्चिमी घाट और उत्तर पूर्वी क्षेत्र में महत्वपूर्ण क्षमता है। अतीत में भारत में भूतापीय ऊर्जा का विकास तकनीकी विशेषज्ञता की कमी और उच्च अग्रिम लागतों के कारण सीमित रहा है।
अगला है कि हालांकि भारत सरकार ने भूतापीय बिजली संयंत्र स्थापित करके और इस क्षेत्र में निजी निवेश के लिए प्रोत्साहन की पेशकश करके इस क्षमता का दोहन करने के लिए कदम उठाए हैं। अगला है कि भारत में <clears throat> भूतापीय संसाधनों की भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई द्वारा मैपिंग की जाती है और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय एमएनआरई द्वारा एक व्यापक अनुमान से पता चलता है कि भारत में 10 गीगावाट भूतापीय ऊर्जा हो सकती है। आगे देखते हैं कि ओएनजीसी ने लद्दाख के पूगा गांव में भारत की पहली भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना शुरू की है। तो यहाँ पर से आप प्रीलिम्स का क्वेश्चन हो सकता है कि भारत सरकार ने कौन सी यानी कहाँ यानी भूतापीय ऊर्जा के लिए क्या है क्षेत्र के लिए परियोजनाओं शुरू की है। तो लद्दाख के जो पूवा गांव है, पूगा, ठीक है, तो लद्दाख के पूगा गांव में पहली भूतापीय क्षेत्र विकास योजना शुरू की है। इसके लिए क्या है कि टाटा पावर भारत की सबसे बड़ी एकीकृत बिजली कंपनी है। टाटा पावर गुजरात में लगभग 5 मेगावाट का एक भूतापीय संयंत्र स्थापित करेगा। अगला है कि national thermal power corporation Chhattisgarh में 300 मेगावाट की भूतापीय विद्युत संयंत्र परियोजना के निर्माण की योजना बन रहा है यानी बना रहा है। अगला है कि गौरतलब है कि भूतापीय क्षेत्र में संयुक्त राज्य अमेरिका, फिलीपींस, इंडोनेशिया, तुर्की और न्यूजीलैंड अग्रणी देश है। यानी भारत के अलावा इन सब देशों में यहाँ भूतापीय ऊर्जा के अच्छी तरीके से उपयोग किए जा रहे हैं, जिसमें क्या है संयुक्त राज्य अमेरिका है, फिलीपींस है, इंडोनेशिया है, तुर्की है और न्यूजीलैंड है। ठीक है, उसके बाद देखिए भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने देश में लगभग 340 भूतापीय गर्म झरनों की पहचान की है। उनमें से ज्यादातर कम सतह के तापमान यानी लगभग 370 से 900 डिग्री सेंटीग्रेड तक वाले भूगर्भीय क्षेत्रों में है, जो प्रत्यक्ष ताप अनुप्रयोगों के लिए उपयुक्त है। इन स्था इन स्थलों पर विद्युत उत्पादन की क्षमता लगभग 10,000 मेगावाट है। अगला देखते हैं कि देश में गर्म झरनों को 7 भूतापीय प्रांतों में बांटा गया है। कौन है तो भूतापीय प्रांत देख सकते हैं, हिमालय हो गया एक, सहारा घाटी हो गया, कैम्बे बेसिन हो गया, सैन नर्मदा टोपी लाइमेंट बेल्ट हो गया, ठीक है, पश्चिमी तट हो गया, गोदावरी बेसिन हो गया और महानदी बेसिन हो गया। तो देश में गर्म झरनों का जो 7 भूतापीय प्रांत है उसमें से देख लिए कौन कौन से हैं।
ठीक है, उसके बाद है कि भूतापीय ऊर्जा के आधार पर कुछ प्रमुख स्थान जहां बिजली संयंत्र स्थापित किए जा सकते हैं। ठीक है, कहाँ तो मणिकरण जो हिमाचल प्रदेश में है, जलगांव महाराष्ट्र में है, तापोन तपोवन उत्तराखंड में, बकरेश्वर पश्चिम बंगाल और तुवा गुजरात में। यहाँ क्या है कि भूतापीय ऊर्जा के आधार पर कुछ बिजली संयंत्र को स्थापित किए जा सकते हैं। अगला है कि भूतापीय ऊर्जा के लाभ क्या है। ठीक है, तो सौर व पवन ऊर्जा जो मौसम की स्थिति पर निर्भर है, जबकि भूतापीय ऊर्जा पूरे वर्ष उपलब्ध रहती है। अगला है कि यह इसे ऊर्जा का निरंतर स्रोत बनाता है और किसी भी प्रकार के ईंधन की आयात की आवश्यकता को समाप्त करता है। अगला है कि इसके अतिरिक्त भूतापीय ऊर्जा उत्पादन में कम कार्बन फुटप्रिंट होता है, जो इसे पर्यावरण के अनुकूल ऊर्जा स्रोत बनाता है। यानी कार्बन का उत्सर्जन जो है भूतापीय ऊर्जा से बिल्कुल कम होता है, जिसके वजह से यह पर्यावरण को क्या करता है, अनुकूल ऊर्जा स्रोत माना जाता है। ठीक है, उसके बाद चुनौतियां क्या आ सकती है। ठीक है, इसके तो लाभ देख लिए, लेकिन इसकी चुनौतियां हैं कि प्रारंभिक पूंजी के रूप में अधिक लागत की आवश्यकता होती है। अगला है कि भूतापीय ऊर्जा स्थान विशिष्ट ऊर्जा स्रोत पर निर्भर करती है, साथ ही यह सल्फर डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन सल्फाइड जैसे अन्य उत्सर्जन से संबंधित है। अगला है कि इससे प्राकृतिक आपदाएं जैसे भूकंप उत्पन्न हो सकती है। ये बिल्कुल सही बात है कि अगर जमीन को खोद करके वहां से ऊर्जा निकालने की कोशिश करेगा तो वहां क्या होगा, भूकंप आने की संभावना घटित होगी। अगला है कि बजट 2023 और नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र को पुनः आकार देना, जिसमें क्या है कि हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री ने नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय एमएनआरई को 10,222 करोड़ की के बजटीय आवंटन की घोषणा की है, जो इस वित्तीय वर्ष में खर्च किए जाने वाले रुपए 7,033 करोड़ से यानी 45% अधिक है। अगला है कि बजट 2023 से नवीकरणीय ऊर्जा हितधारकों की प्राथमिक अपेक्षा इस क्षेत्र में अधिक निवेश की थी, ताकि देश की जीवाश्म ईंधन के हिस्से को कम करने और नवीकरणीय ऊर्जा के हिस्से को बढ़ाने में मदद मिल सके। अगला है कि इस क्षेत्र से संबंधित चुनौतियों को प्रभावी ढंग से संबोधित करते हुए भारत सरकार ने प्राथमिकता पूंजी निवेश यानी प्रायोरिटी कैपिटल इन्वेस्टमेंट के लिए पैंतीस हजार करोड़ निर्धारित किए हैं। ठीक है, भारत सरकार का यह निर्णय ऊर्जा परिवर्तन, शुद्ध शून्य उद्देश्य और ऊर्जा सुरक्षा को प्राप्त करने की दिशा में एक प्रमुख प्रोत्साहन है।
अगला देखते हैं कि ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम क्या है। तो भारत सरकार ने धारणीय कार्यों को प्रोत्साहित करने के लिए पर्यावरण यानी संरक्षण अधिनियम के तहत ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम लॉन्च किया, जो अक्षय जो अक्षय ऊर्जा उद्योग के लिए निवल सकारात्मक प्रोग्राम है। इसके लिए क्या है कि यह कार्यक्रम कंपनियों, व्यक्तियों और स्थानीय निकायों द्वारा पर्यावरण की दृष्टि से अस्थायी एवं उत्तरदायी कार्यों को प्रोत्साहित करेगा और अक्षय ऊर्जा परियोजनाओं के लिए धीरे धीरे अतिरिक्त संसाधन जुटाएगा। आगे क्या क्या हो सकता है जिसे आप निष्कर्ष के रूप में देख सकते हैं। तो भारत ने वर्ष 2070 तक शून्य शुद्ध शून्य उत्सर्जन हासिल करने का संकल्प लिया है। यानी शुद्ध शून्य उत्सर्जन का मतलब ये हुआ कि जितनी कार्बन डाइऑक्साइड के हम उत्सर्जन करेंगे उतना मात्रा में हम उसको अवशोषण भी कर लेंगे, यानी वहां पे जो शून्य यानी कार्बन की मात्रा होगा वह शून्य उत्सर्जन माना जाएगा। तो भारत ये जो कह रहा है कि वह 2070 में इसको शुद्ध शून्य उत्सर्जन हासिल करने के लिए कह रहा है। उसके बाद कि भारत को अपने कुल आर्थिक विकास को बनाए रखने के लिए अपने ऊर्जा उद्योग का भी तेजी से विस्तार करना चाहिए। अगला है कि आर्थिक लक्ष्यों को ध्यान में रखते हुए भारत को निर्भरता, सामर्थ्य, स्थिरता और ऊर्जा स्वतंत्रता के स्तंभों के साथ एक स्वच्छ ऊर्जा प्रणाली विकसित करनी चाहिए। अगला है कि कई विकल्पों के साथ लक्ष्य सुनिश्चित करना और मजबूत आर्थिक विकास को बढ़ावा देना एक तकनीकी और वित्तीय मुद्दा है, इसलिए सरकारी नीति को सभी ऊर्जा वितरणों वितरण पथों में नवाचार, अनुसंधान और हरित ऊर्जा परियोजनाओं के कार्यान्वयन को प्रोत्साहित करना जारी रखना चाहिए। दोस्तों, इससे संभावित जो प्रश्न है उसको देख लेते हैं कि भारत में भूतापीय ऊर्जा की संभावनाओं पर प्रकाश डालते हुए <clears throat> भारत सरकार द्वारा नवीकरणीय ऊर्जा को बढ़ावा देने से संबंधित किए गए प्रयासों का उल्लेख कीजिए। तो दोस्तों, इस तरह से यह टॉपिक कंप्लीट हुआ। कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुंचे। अगर इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम का लिंक यूट्यूब के अबाउट में जाएंगे तो वहां दिया गया है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं और इसका पीडीएफ ले सकते हैं ज्वाइन करके। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। जय हिंद।